अगर आपका ड्रीम है इंडिया में टॉप करना, स्टेट में टॉप करना, सिटी में टॉप करना, अपने स्कूल में टॉप करना और रातों रात स्टार बन जाना, तो आज का वीडियो आपके लिए ही है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। देखो, एक यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ बच्चों के नंबर दिखाई दे रहे हैं ना, ये नंबर वो नंबर है जो cbse के साइट पे अवेलेबल है 2020 के टॉपर्स के, ठीक है। नाम पढ़ते हैं, सिरिजा छाबरा का नंबर चार सौ निन्यानवे नंबर है 500 में से, ठीक है, चार सौ निन्यानवे नंबर है 500 में से ना। पी हरिणी का नंबर है चार सौ निन्यानवे पाँच सौ में, सिमिलर है दोनों का। रितेश अग्रवाल का नंबर है चार सौ अट्ठानवे पाँच सौ में, ठीक है। सिद्धांत चंद्रा का नंबर है चार सौ छियानवे पाँच सौ में से ना। अब देखो यहाँ पे एक समस्या ये आ रही है, थोड़ा सा इस पे समझते हैं मैटर है क्या। देखो इस बच्चे का वन मार्क्स कम है, ठीक है, वन मार्क्स कम है। इस बच्चे का सिमिलर है, वन मार्क्स कम है। इस बच्चे का दो मार्क्स कम है। इस बच्चे का फोर नंबर कम है, किसमें से? पाँच सौ में से ना। तो कुछ प्लान बनाते हैं, कुछ एग्जीक्यूशन करवाते हैं, कुछ ड्यूरेशन बनाते हैं, कुछ टाइम टेबल बनाते हैं, ठीक है। लेकिन सभी लोग क्या करते हैं, इसको फॉलो बिल्कुल भी नहीं कर पाते हैं ना। यार अगर आपने ड्रीम इतना बड़ा बनाया हुआ है कि cbse में आप टॉप लिस्ट में आना चाहते हो, तो स्ट्रगल भी तो आपका अलग टाइप का होगा ना। ऐसा थोड़ी है कि आपने रातों रात सोचा, जनवरी में सोचा और आप सोचते हो कि टॉप कर जाएँगे, अब कुछ नहीं होने वाला है। आ, लेकिन आज अगर नवंबर में आप ये सोचते हो कि टॉप करना है तो डेफिनेटली हो सकता है। हर एक बच्चा जान तो लास्ट में आप साल भर कितना पढ़ते हो ये मैटर बिल्कुल भी नहीं करता, लेकिन आप कितना अच्छा लास्ट के थ्री मंथ्स में रिवीजन करते हो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और आपका जो इस बार एग्जाम होने वाला है पंद्रह फरवरी cbse कह रहा है, तो यार जो आपके छोटे मोटे सब्जेक्ट होंगे जैसे ड्राइंग होता है ना, संस्कृत होता है, बहुत सारे आप भले नहीं पढ़ते हो लेकिन ये सब भी सब्जेक्ट तो इंक्लूडेड होते ही ना, ये सब स्टार्ट हो जाएँगे पंद्रह फरवरी के आसपास। लेकिन जो आपके मेन सब्जेक्ट आएँगे ना वो मार्च की स्टार्टिंग में तीन से चार मार्च से स्टार्ट होंगे, ठीक है। और जो सुनाई दे रहा है cbse भले ही कह रहा है कि हम फरवरी, मिड ऑफ फरवरी से स्टार्ट कर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जो आपके एग्जाम होंगे वो मार्च से ही स्टार्ट होंगे, ठीक है। तो अभी बच गया नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, चार मंथ है यार, ठीक है। अच्छे से प्लान करो, डिस्ट्रिक्ट में टॉप कर जाओ, इंडिया में टॉप कर जाओ, ठीक है। कैसे? देखो एक चीज हमको ये समझ में आया, अगर हमको चार सौ निन्यानवे नंबर पाना है ना, चार सौ निन्यानवे नंबर पाना है, तो देखो भैया ये एक नंबर कम है ना, किसमें, कितने में से, पाँच सौ में से, सबको दिख रहा होगा।
एक नंबर कम है 500 में से। मतलब यार फिजिक्स देखो ध्यान से समझो, केमिस्ट्री ना, बायो ना, मैथ्स, इन सब्जेक्ट को हम लोग जानते हैं पूरे साल भर पढ़ते हैं ना, इंक्लूडेड इंग्लिश भी पढ़ते हैं, ऐसा नहीं है ना, इंक्लूडेड इंग्लिश भी हम लोग पूरे साल भर पढ़ते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो मिला के जानते हो कितने मार्क्स की आती है? पता ही होगा, सौ मार्क्स का, हंड्रेड मार्क्स का आपका आता है, ठीक है। और हंड्रेड में अगर आप यहाँ पे हंड्रेड में हंड्रेड पा गए, मैथ्स में हंड्रेड में हंड्रेड पा गए ना, इंग्लिश में भी पा गए हंड्रेड में हंड्रेड, ठीक है। लेकिन यार आपका एसएसटी बचता है, हिंदी बचता है ना। अगर आप भैया यहाँ पे नब्बे नंबर भी पा गए, नब्बे नंबर भी पा गए, आप तो लिस्ट से बाहर हो गए ना। तो आपको क्या करना है, एक टारगेट सेट करना है। वो टारगेट क्या होगा, थर्टी नवंबर ना, थर्टी नवंबर ठीक तक, या फिर बहुत डिले दस जनवरी तक, सॉरी दस दिसंबर तक, ठीक है, आप अपने सिलेबस कंप्लीट कर लो, ठीक है, किसी भी तरीके से, एक्स वाई जेड। कौन सा सब्जेक्ट कंप्लीट कर रहे हैं आपको समझो ध्यान से, एसएसटी और भैया क्या हिंदी। सर ये सब्जेक्ट क्यों हम लोग थर्टी दिसंबर से थर्टी नवंबर से पहले पहले कर लें? सर बेटा ये देखो 200 मार्क्स का है, ठीक है, 200 मार्क्स का है, और इसमें अगर एक नंबर भी कम हो गया तो आप तो लिस्ट से बाहर हो जाओगे। क्यों? क्योंकि मैथ्स में जानते हो, मैथ्स में सौ में सौ पाना एक अच्छा लेवल माना जाता है, समझ रहे हो? कहीं ना कहीं बच्चे का तीन घंटे में माइंड इधर उधर हो ही जाता है यार, ठीक है। वैसे साइंस में ना, साइंस में भी प्रॉब्लम थोड़ी बहुत क्रिएट हो सकती है, तो उस नंबर को कौन मैनेज करेगा मालूम है? आपका एसएसटी और हिंदी, जो सब्जेक्ट आप पढ़ते ही नहीं हो, समझ रहे हो? तो आप क्या करो, थर्टी नवंबर से पहले पहले आप क्या करो, अपनी पूरी तैयारी ना एसएसटी को कर लो, हिंदी को। कुछ बच्चों के माइंड में होगा सर हमको पढ़ने में इंटरेस्ट ही नहीं आता। यार इंटरेस्ट जगाओगे तभी तो इंटरेस्ट आएगा मेरे भाई, ठीक है। देखो आपको क्या करना है, जल्दी से सिलेबस पढ़ लेना है, थर्टी नवंबर से पहले पहले अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेना है, और लगभग लगभग दस सैंपल पेपर ना, दस सैंपल पेपर बढ़िया से लगा डालो, ठीक है। मोस्टली स्कूल में पंद्रह दिसंबर से लेके ना पंद्रह जनवरी के बीच में एक या दो प्री बोर्ड हो जाएगा, एक या दो प्री बोर्ड हो जाएगा।
ठीक है, प्री बोर्ड हो जाएगा। और जब प्री बोर्ड होगा तो मैथ, साइंस ना, इंग्लिश आपका 50 परसेंट से लेके, अगर आप उस तैयारी को अच्छे से करते हो 50 से लेके आपका 90 परसेंट तो तैयारी हो ही जाएगी यार ना। इतना पेरेंट्स कर देगा, इतना आपकी कोचिंग क्लासेस में टेस्ट होगा, आप खुद लेके बैठोगे, आपके स्कूल में टेस्ट होता रहेगा ना, चैप्टर वाइज टेस्ट होता है। यार अगर आप आज की डेट में 50 परसेंट पे खड़े हो, अगर आप 50 परसेंट आज की डेट पे खड़े हो तो डेफिनेटली आपका जनवरी लास्ट तक भैया जानते हो 90 परसेंट बन जाएगा आपका, लेकिन एसएसटी और हिंदी नहीं बनेगा। तो उससे पहले क्या करो, और एसएसटी और हिंदी में नंबर पाना बहुत इजी है, लेकिन जरूरी भी है। कुछ बच्चे कहेंगे सर जरूरी यार देख लो ना, एक नंबर कम होता है तो आप लिस्ट से बाहर हो जाते हो मेरे भाई, ठीक है। और मैं आपको ऐसे एग्जाम्पल बताने जा रहा हूँ, किसी बच्चे का नाम नहीं लेना है, बहुत से ऐसे बच्चे देखा गया है, बहुत से बच्चे देखे भी हैं, बच्चे क्या करते हैं लास्ट के दो तीन मंथ में पढ़ते हैं एसएसटी और हिंदी, और यार सौ में सौ पाए हैं, ठीक है, सौ में सौ पाए हैं, वो कुछ नहीं करते यार, ठीक है। वो एक बार क्या करते हैं, दो तीन दिन क्या करते हैं, अपने की पढ़ाई जो फिजिक्स, साइंस, केमिस्ट्री, जो आपका मैथ है, इंग्लिश है, वो दो तीन दिन क्या कर देते हैं, एकदम भूल जाते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनो, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं, उन वीडियो को देख डालो, ठीक है, दो तीन दिन में खत्म कर दो, चाहे जैसे खत्म करो भाई, इसके बारे में डिस्कशन नहीं करते कैसे खत्म करते हो, एक बार बैठो सात आठ घंटे वीडियो देख के खत्म करो। फिर आप दस सैंपल पेपर से लेके पंद्रह सैंपल पेपर सॉल्व कर डालो, यार आएगा कहाँ से क्वेश्चन मेरे भाई, आएगा कहाँ से बताओ। आपने एनसीईआरटी लगा लिया ना, आपने सैंपल पेपर लगा लिया, फिर आपने तीन से चार प्री बोर्ड अपने स्कूलों में दे लिया ना, तीन से चार प्री बोर्ड स्कूल में दे लिया, कहीं कोई क्वेश्चन नहीं फंसने वाला यार। आप मैक्सिमम मार्क्स एसएसटी और हिंदी में गेन कर सकते हो। बाकी जो आपका फिजिक्स का है, केमिस्ट्री का है, मैथ का है ना, ये सभी क्या बनते हैं, ये सभी भी इंपॉर्टेंट हैं ना। इंग्लिश में डेफिनेटली आप क्या करोगे, हंड्रेड में हंड्रेड, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो हंड्रेड में हंड्रेड पा जाओगे। मैथ्स की आपने तैयारी अच्छी करी है तो हंड्रेड हंड्रेड पा जाओगे। साइंस की अच्छी तैयारी तो हंड्रेड। अब जो तैयारी आपकी नहीं थी किसकी, एसएसटी की और किसकी, हिंदी की, उसमें भी आप क्या पाओगे, अगर हंड्रेड में हंड्रेड पा जाओगे तो भैया सभी का स्कोर मिलाने पे क्या हो जाएगा, पाँच सौ में पाँच सौ पा जाओगे भाई। चार सौ निन्यानवे वाला cbse के साइट पे अवेलेबल है ना, cbse के साइट पे अवेलेबल है, आप पाँच सौ पाँच सौ पा रहे हो मेरे भाई, ठीक है। चलो छोड़ दिए, पाँच सौ में पाँच सौ नहीं पाते हो ना। अगर सभी बच्चे क्या कर रहे हैं, देखो यहाँ पर चार सौ निन्यानवे पा रहे हैं तब भी साइट पे तो अवेलेबल है। अगर कोई बच्चा फोर नाइन्टी भी पा रहा है तो डेफिनेटली यार वो अपने डिस्ट्रिक्ट में तो टॉप कर ही रहा है भाई मेरे, ना? हर सब्जेक्ट में अगर दो दो नंबर भी उसके कम हो गए, ना? हर सब्जेक्ट में दो दो मार्क्स भी कम हुए तो चार सौ नब्बे नब्बे पा के वो अपने डिस्ट्रिक्ट में तो टॉप कर ही रहा है, ना? और अपने फ्रेंड के बीच में एकदम भौकाल में रह ही रहा है। तो यार ऐसी तैयारी करो, ठीक है? मतलब टारगेट ये सेट करो, थर्टी नवंबर से पहले पहले आपके एसएसटी और हिंदी खत्म हो जाए। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.